जय हिंद छात्रों, मैं इशार अहमद Competition Community के इस क्वेश्चन एयर प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखें और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। और ये नाम सुन के थोड़ा कंफ्यूजन आया होगा दिमाग में, थोड़ा कंफ्यूज हुए होंगे, तो कंफ्यूज नहीं होना है, आसानी से समझते हैं। जो Question Session Program YouTube में चल रहा है, हफ्ते में चार दिन, सब्जेक्ट वाइज topic wise वो वैसा ही चलते रहेगा, उसी पे ही आधारित है आपका क्वेश्चन एयर प्रोग्राम, जो कि सिर्फ और सिर्फ मिलेगा हमारे यूट्यूब हमारे Competition Community के मोबाइल ऐप में और Competition Community के वेबसाइट में। अब इसको एक्सेस करने का तरीका भी समझाता हूं, लेकिन उससे पहले याद रखना है इसके फायदे क्या है। इसमें आपके परफॉर्मेंस नजर आएंगे, वो कुछ इस प्रकार से होंगे। देखिए कि जो बच्चा पूरे हफ्ते चार दिन अच्छा परफॉर्म करता है और फर्स्ट रैंक में आता है, तो याद रखिएगा उस बच्चे को मंथली करंट मैगजीन जो है, करंट मैगजीन जो मंथली होती है हमारी आती है Competition Community की, वो मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, ई बुक रीडर के माध्यम से। उसके बाद यहाँ देखिए कि जो बच्चा अगर पूरे महीने भर में परफॉर्म करता है तो उसको पांच टेस्ट सीरीज जो कि आगे आने वाली प्रीलिम्स के लिए Competition Community में हो रही है, तो आपको वो उसका एक्सेस फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा जो बच्चा परफॉर्म करेगा। अब समझते हैं कि ये प्रोग्राम कैसा होगा। तो याद रखिएगा जो बच्चा दो अगर पांच क्वेश्चन सही बनाता है तो उसे दो स्टार मिलेंगे, जो बच्चा सात क्वेश्चन सही बनाता है तो उसको थ्री स्टार, दो बच्चा नौ क्वेश्चन आपका सही बनाता है तो उसको फोर स्टार, जो बच्चा दस के दस सही क्वेश्चंस बनाता है तो उसे फाइव स्टार मिलेंगे। इसी के अकॉर्डिंग ही आपका जो है मेजरमेंट सारा होगा, then उसके बाद आपका रिजल्ट रिलीज किया जाएगा, ठीक है। और याद रखना है छात्रों कि अगर मोबाइल ऐप डाउनलोड करने के माध्यम से किसी प्रकार से समस्या होगी तो आप Question Session Program में यहाँ देख सकते हैं। Question Session Program के नीचे में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका मोबाइल ऐप का लिंक दिया हुआ है, उसे क्लिक करेंगे। Then आप गूगल स्टोर में जाएंगे, गूगल स्टोर में डाउनलोड करना होगा उसे, और डाउनलोड करने के पश्चात आपका क्या होगा, उसमें लॉगिन करना होगा। और लॉगिन करने के पश्चात आप देखेंगे कि सामने में आपको क्वेश्चन एयर प्रोग्राम दिखाई देगा। अब जो है आपके लिए चैलेंज आता है, आप दस में से दस क्वेश्चन अगर सही बनाते हैं और आपका अगर आप परफॉर्म करते हैं तो आपको वेबसाइट में आप दिखे जाएंगे, आपका नाम शो करेगा उसमें, ठीक है। जय हिंद छात्रों, मैं इशार अहमद Competition Community के इस Question Session Program में आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप बेहतर तरीके से अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बरकरार रखें और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। और आइए इन बेहतरीन पर्सनालिटी के बारे में जानें जिनके बारे में बोलना भारत के लिए एक शान है। तो फ्लाइंग सिख मिल्खा सिंह के बारे में आप तो बेहतर तरीके से जानते होंगे, इनकी मूवी भी देखे होंगे, बोलोगे सर हमेशा मूवी लेके आ जाते हो। बिल्कुल देखना चाहिए ऐसी पर्सनालिटी की मूवी जिससे कि हमारे मनोबल का विकास होए और उसी प्रकार अपने मनोबल का विकास करते हुए इनकी सोच, इनके अप्रोच के बारे में जाने कि ये कहते हैं कि चलना पड़ता है अंगारों पर इतिहास रचने को, चलना पड़ता है अंगारों पर इतिहास रचने को, बिना ताकत झोंके तो जर्रा भी नहीं हिलता, बिना ताकत झोंके तो जर्रा भी नहीं हिलता। अगर ताकत लगाओगे तभी जो है जर्रा हिलेगा, तभी धूल उठेगी। तो याद रखिएगा। अब ये बोलते हैं संघर्ष ही दिलाता है एक इंसान को मुकाम उसका, बिना मेहनत के कोई फल नहीं मिलता। तो इसे जो है याद रखिएगा, बहुत ही बेहतर अप्रोच है, अपने जीवन में इसे जरूर संजोइएगा। और ज़्यादा समय ना लेते हुए हमारा विषय चल रहा है भारतीय इतिहास, और भारतीय इतिहास का प्राचीन पोर्शन हम कवर कर रहे हैं, एंशिएंट पोर्शन हम कवर कर रहे हैं, जिसमें आज हम सातवाहन काल तक के पहुंच गए हैं। ठीक है, मगध साम्राज्य के सातवाहन काल, जो कि ब्राह्मण साम्रा-, मगध साम्राज्य के ब्राह्मण वंश के बारे में पढ़ रहे हैं, जिसमें सातवाहन में पहुंच गए। आइए उसकी कहानी इस प्रकार से समझें और कहानी पढ़ के जो है हम प्रश्न करेंगे। आगे बढ़ते हैं। ये रहा, जैसे कि मैंने बताया कि भारत का इतिहास हमारा विषय है। क्षमा चाहूंगा, थोड़ा सा इसको चेंज करना पड़ेगा। ये रहा, ठीक है, भारत का इतिहास हमारा विषय है। एंशिएंट पोर्शन हम कवर कर रहे हैं। मगध साम्राज्य देख रहे हैं अभी तक के हम कि मगध साम्राज्य 16 महाजनपदों में सबसे शक्तिशाली साम्राज्य के रूप में सामने आया और उस साम्राज्य का जो है नींव रखा आपका हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, नंद वंश और मौर्य वंश ने। उसके पश्चात जो है ब्राह्मण वंश का उदय होता है। पहले हमने पढ़ा शुंग वंश के बारे में, देन उसके बाद अब हम पढ़ रहे हैं सातवाहन वंश के बारे में। ठीक है, शुंग वंश के बाद कण्व वंश पढ़े, कण्व वंश से उतना क्वेश्चंस पूछे नहीं जाते हैं तो उसको थोड़ा हिडन रखा गया, कोई बात नहीं, याद रख सकते हैं आप। शुंग वंश, फिर कण्व वंश, देन उसके बाद आता है आपका सातवाहन वंश। तो आइए इसके बारे में चर्चा करते हैं, देन उसके बाद इसमें प्रश्न देखेंगे। ओके, आइए आगे बढ़ते हैं। ये रहा नक्शा। तो यहाँ देखिए, एक माइंड में सेट करते हैं पहले पिक्चर, ठीक। उसको सेट करने के लिए याद रखना है, पिछला जो पिछला वीडियो अगर जो बच्चा नहीं देखा होगा वो जाके उस वीडियो को ज़रूर देखे, ताकि जो है उसका कंसेप्ट क्लियर हो सके और जो है यहाँ अपना वो माइंड सेट बना सकेगा। ठीक है, ताकि पेपर हॉल में जब पेपर हॉल को जो प्रेशर होता है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, वो पेपर जो है वो प्रेशर जो है वो रिलीज होगा। पेपर तो रिलीज नहीं होगा, प्रेशर रिलीज होगा। ठीक है, तो यहाँ देखिए कि सबसे पहले मगध साम्राज्य के बारे में पढ़ा हमने कि ये वाला क्षेत्र जो है मगध साम्राज्य के अंतर्गत आता था। मगध साम्राज्य के पाटलिपुत्र, फिर उसका अवंती वाला क्षेत्र, उज्जैनी वाला क्षेत्र, ये जो मगध साम्राज्य के रूप में जो है बहुत ही बृहत व्यापक हो चुका था। मतलब कब? हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, नंद वंश और मौर्य वंश के काल के समय में। ठीक है, वैसे मौर्य वंश ने तो बहुत सारी जगह जो है शासन किया अशोक के शासन काल में, लेकिन एक मोटा मोटी समझना है कि सबसे पहले राजधानी किस किस क्षेत्र में रखा जाता था आपका, इधर। ठीक है, फिर उसके बाद अचानक आपका मौर्य वंश के अंतिम राजा बृहद्रथ की हत्या करके पुष्यमित्र शुंग ने नींव रखी किसकी, ब्राह्मण वंश की। तो आपका कहाँ चलेगी राजधानी, आपका मध्य प्रदेश विदिशा वाले क्षेत्र में।
देन उसके बाद आपका कण्व वंश आता है और कण्व वंश का संस्थापक था वासुदेव कण्व और उसके पुत्र, उसका मतलब कण्व वंश का आखिरी राजा था आपका सुशर्मा और सुशर्मा की हत्या करके सिमुक ने जो है आपका कहाँ राजधानी बना ली, महाराष्ट्र वाले क्षेत्र में, ठीक है, प्रतिष्ठान वाले क्षेत्र में आपका राजधानी बना ली। फिर उसके बाद ये पलायन करते गए, आगे बढ़ते गए। आंध्र प्रदेश वाले क्षेत्र में इन लोग भूमिदान बहुत किए थे, इसीलिए इस तरफ जो है प्रसिद्ध हो गए इन लोग। और प्रसिद्ध होने के पश्चात जो है इसीलिए इन्हें क्या नाम दे दिया गया, आंध्र के सातवाहन। पहले कहाँ थी राजधानी उनकी, आपका पैठन वाले क्षेत्र, महाराष्ट्र वाले क्षेत्र, आपका प्रतिष्ठान वाले क्षेत्र में, ठीक है। तो इस प्रकार से दिमाग में सेट करना है। आइए इसे आसानी से और समझते हैं। और जो बच्चा मैं बार बार बोल रहा हूँ, अगर पहली बार इस वीडियो को देख रहा होगा तो वो पहले जाके सीरीज अच्छे अच्छे तरीके से कवर करे, उसका सारा टॉपिक कवर होते हुए चलते होते जाएगा, कंप्लीट होते जाएगा। क्विक रिवीजन फॉर्मेट में एक Smart study वे पे सारा चीज़ कवर कर लेगा वो, ठीक है। अपने एग्जाम ओरिएंटेड सारी चीज़ें, जितनी भी चीज़ें यहाँ दिखेंगी सारी एग्जाम ओरिएंटेड दिखेंगे, ठीक है, वन डे एग्जाम के अकॉर्डिंगली। देन यहाँ देखते हैं कि ब्राह्मण वंश, ब्राह्मण वंश में हमने क्या पढ़ना है, सातवाहन पढ़ना है। ये अपने भूमि दान के लिए बहुत प्रसिद्ध थे, शीशे का सिक्का इन्होंने चलाया। आगे में सारा कंटेंट मिलेगा, लेकिन ये सारी चीज़ें याद रखते जाना है। तो याद रखिएगा सबसे संस्थापक कौन था इसका, सिमुक। और सिमुक ने किसकी हत्या करके जो है आपका सातवाहन वंश की <clears throat> नींव रखी, सुशर्मा की हत्या करके। देन उसके बाद एक प्रतापी राजा आता है सातकर्णी प्रथम। सातकर्णी प्रथम के बारे में जानना है, हाल याद रखना है। हाल से प्रश्न हमेशा पूछता है कि हाल ने कौन सी किताब की रचना की है, कौन से बुक है इसका, तो याद रखना है गाथा सप्तशती इसकी पुस्तक है, जो आगे में आपको दिखेगा, ठीक है। उसके बाद आपका याद रखना है गौतमी पुत्र सातकर्णी सबसे प्रतापी शासक था ये। इसी ने जो है आपका जब शक लोग जो है आक्रमण कर रहे थे, शक लोग अपन लोग जितने भी जो है आक्रमणकारी है उसका अलग से सेगमेंट बना दिया गया है। पहले इन कंटेंट को अच्छी तरह से पढ़ लीजिए, सारी चीज़ें रिलेट करके आक्रमणकारी, विदेशी आक्रमणकारी को पढ़ेंगे और उससे जो प्रश्न पूछा जाता है उसको आगे करेंगे, ठीक है। तो याद रखिएगा अभी सिर्फ और सिर्फ जो है इसमें ध्यान देना है, ठीक है। जो टॉपिक चल रहा है उसमें ध्यान देना। तो शकों का आक्रमण जो है इसे इसने समाप्त कराया था, आगे में अपन पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद <clears throat> आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है एक वशिष्ठी पुत्र पुल्लुवामी, वो इससे थोड़ा कम प्रतापी था, जो कि रुद्ररामन से हार गया था। आगे में मिल जाएगा आप लोग को, यहाँ नहीं दिख रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद यहाँ देखें कि ब्राह्मण वंश के बारे में जो पढ़ रहे हैं हम उसे एक बार और रिवाइज कर लेते हैं। शुंग वंश हो गया है हमारा, ठीक है, जिसमें पुष्यमित्र शुंग और आपका अग्निमित्र शुंग, इसके बारे में चर्चा की गई, ठीक है। मालविका अग्निमित्र की रचना किसने की, कालिदास ने, भारत के शेक्सपियर के नाम से प्रसिद्ध है जो। उसके बाद इनके दरबारी कवि थे, पुष्यमित्र शुंग के दरबारी कवि कौन थे आपके, पतंजलि, जिन्होंने आपका अश्वमेध यज्ञ का क्या किया था, प्रतिनिधित्व किया था। इस प्रकार के तथ्य पढ़े। वासुदेव कण्व के बारे में जानना है कि इसका संस्थापक था और जो है आपका आखिरी राजा याद रखना है सिर्फ सुशर्मा, जिसकी हत्या किसने की, सातवाहन के प्रथम राजा सिमुक ने। और जो है आपका प्रतिष्ठान वाले क्षेत्र में अपनी क्या बना ली, राजधानी बना ली। आगे में सारे कंटेंट मिलेंगे, लेकिन सारी चीज़ें जो है एक बार दिमाग में, एक बार यहाँ रिवाइज करना है, देन कंटेंट में रिवाइज करना है, फिर क्वेश्चन बनाना है, तो हंड्रेड परसेंट चीज़ ये जो है यही मिल जानी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
और सारा चीज़ जो है जितने भी कंटेंट इसमें रखे गए हैं वन लाइनर फैक्ट्स हैं जो कि प्रश्न पूछा गया है प्रश्न में, मतलब आपका परीक्षाओं में जितने भी शुरू से लेकर आखिरी चीज़ मिलेगी सारी चीज़ें जो है परीक्षा में पूछी गई। ठीक, आगे बढ़ते हैं तो सातवाहन वंश के बारे में जानना है। तो सातवाहन वंश के बारे में मैंने जैसे बताया कि इसके संस्थापक कौन थे, सिमुक थे, ठीक है। अंतिम कण्व शासक आपका सुशर्मा की इसने हत्या कर दी, शीशे का सिक्का चलाया इसने। प्रतिष्ठान इनकी राजधानी थी, प्रतिष्ठान कौन सा वाला क्षेत्र है, महाराष्ट्र वाला क्षेत्र है, ठीक है। पैठन से भी प्रश्न पूछा जाता है तो पैठन याद रखना है। देन उसके बाद वैदिक धर्म था, ब्राह्मण वंश था, बिल्कुल याद रखना है। इसका एक राजा ये भी आया जो आपका गौतमीपुत्र सातकर्णी, वो जो है आपका वैदिक धर्म का क्या बोलते हैं, वर्ण व्यवस्था, वर्ण व्यवस्था के क्या थे ये आपके संरक्षण रहे, संरक्षक रहे, ठीक है। शीशे का सिक्का चलाया जिसको पोतनी सिक्का कहा जाता था, ठीक है। तो शीशे का सिक्का चलाया ये तो हम याद रखते हैं, लेकिन जो है आपका पोटिन सक, पोटिन, पोतनी सिक्का या पोटिन सिक्का जो है कहा जाता था उसको। राजाओं का नाम अपने माताओं पर आधारित था। हमने जैसे सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ा था, इंडस वैली सिविलाइजेशन, उसमें चर्चा की थी कि सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग थे वो मातृसत्तात्मक थे, ठीक है। मातृसत्तात्मक से आशय ये है कि अपनी माता का उपयोग करते थे किसी भी कार्य के लिए। जैसे कि क्या होता है, अभी हम जो है पितृसत्तात्मक सब सभ्यता में रहते हैं, मतलब, मतलब सभ्यता मतलब समाज में रहते हैं, ठीक है। एक समय में तो सभ्यता बन जाएगी ना अगर जैसे जैसे समय बीतता गया, ठीक है। और जो आपका प्रलय में विश्वास रखते हैं, कयामत में विश्वास रखते हैं, और बाइबल के अकॉर्डिंग क्या है भाई नहीं मालूम, याद नहीं आ रहा है, तो उसके अनुसार जो है आपका सभ्यता ही बन जानी है एक समय में, जैसे जैसे जनरेशन स्विच होएगा तो 400-500 साल बाद, तो वैसे ही जो है आपका, ठीक है, वो हमारा विषय नहीं है। तो याद रखिएगा आपका माताओं के नाम पे आधारित था, मतलब मातृसत्तात्मक। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन याद रखना है, मातृसत्तात्मक। इतिहास में दो चीज मातृसत्तात्मक मिलेगी, सबसे पहले Indus valley civilization and the second क्या हो जाएगा आपका सातवाहन वंश, ठीक है। आंध्र के सातवाहन वंश याद रखना है। शक इनके सबसे बड़े प्रतिद्वंदी थे, बताया मैंने कि इंडो ग्रीक इससे पहले हमला हुआ किसमें, आपका शुंग वंश में बताया मैंने मिनांडर और आपका डेमेट्रियस, है ना, मिनांडर और डेमेट्रियस का आक्रमण हुआ था। मिनांडर जो है वापस जा रहा था हार के, तो उसको मिल गए नागसेन, नागसेन मिल गए तो उन्होंने जो है आपका आ, उनकी बुक थी, क्या नाम था भाई बुक का, मिलिंद पन्हो, है ना, तो मिलिंद पन्हो में उसकी चर्चा है, बौद्ध धर्म धारण कर लिया था, ठीक है। हेलियोडोरस आया, हेलियोडोरस ने भागवत धर्म धारण कर लिया। तो इस प्रकार के तथ्य पिछली कक्षा में हुई थी, तो वहां जाकर स्विच होकर सारी चीजें देख सकते हो आप। तो यहाँ क्या याद रखना है हमें, यहाँ याद रखना है कि शक इनके सबसे बड़े प्रतिद्वंदी थे। शक में से सबसे पहले जरूरी याद रखना है आपका रुद्रदामन, ठीक है, जिसने किसको हराया था आपको, विशिष्टिपुत्र पल्लुवामी को, ठीक है। इस प्रकार के याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, आगे में सारी चीजें मिलेगी। तो ये रहा आपका प्रथम पराक्रमिक शासक, अगर पराक्रमी शासक, ठीक है, थोड़ा सा जबान मेरा कम फिसलता है। तो सातकर्णी प्रथम, सातकर्णी प्रथम से याद रखना है, ठीक है, ज़्यादा हंसी हो गई कोई बात नहीं। हसमेघ अश्वमेघ यज्ञ कराया था, राजसूय यज्ञ कराया इसने, ठीक है, तो हमें राजसूय यज्ञ की भी चर्चा पिछली कक्षाओं में की हुई, ठीक है। तो इसमें याद रखना है, ये मेन याद रखने वाली चीज़ है आपका, इनकी पत्नी जो है इनके मृत्यु के बाद जो है क्या किया था आपका, इनका मतलब राज्यपाट संभाला था, ठीक है। अब ये इससे कैसे कहाँ से पता चलता है, तो नासिक में है आपका नानघाट अभिलेख, ठीक है, नासिक नहीं याद रखना है, नानघाट अभिलेख याद रखना है। नानघाट अभिलेख, नानघाट अभिलेख से जानकारी मिलती है कि आपका नागनिक ने जो है, जो कि इनकी बीवी थी आपका सातकर्णी प्रथम की, इन्होंने जो है आपका प्रशासन किया था इनकी जगह। वैसे सा-, सातवाहन वंश में बहुत सारे राजा आते हैं, लेकिन मेन मेन को पढ़ना है एग्जाम ओरिएंटेड, क्योंकि पुराणों से पता चलता है कई जगह 300 शासक 300 साल तक के राज किए, कहीं पता, कहीं पता चलता है 450 साल तक के शासन किए, तो कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। द्वितीय पराक्रमिक शासक था आपका हाल। हाल के बारे में बताया कि इनकी पुस्तक रही है, इनकी बुक रही है, गाथा सप्तशती नामक ग्रंथ रहा है, जो कि प्राकृतिक भा-, प्राकृत भाषा में आपका है, ये कवि थे, ठीक है, कवि थे, था लिखा गया बैड मैनर्स, ठीक। श्रीलंका की राजकुमारी लीलावती से विवाह किया था, ठीक है, इसे भी पूछा जा सकता है, तो याद रख सकते हैं आप, ठीक। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ तृतीय पराक्रमिक शासक गौतमी पुत्र सातकर्णी, गौतमी पुत्र सातकर्णी के बारे में, बारे में जानना बहुत जरूरी। इसने नहपान नामक जो आपका क्या बोलते हैं शक शक शासक था एक, उसको पराजित किया था। किसे? नहपान दिया होगा यहीं कहीं, नहीं दिया कोई बात नहीं, याद रखना है। नहपान, नहपान नामक जो शक शासक था एक, इसके समय आक्रमण किया। अब शक लोग कहाँ से आक्रमण कर रहे थे, आइए नक्शे में देख लेते हैं भाई। अभी तक के जो है शक शक कर रहे हो सर, तो आप लोग को ये शक ना हो जाए कि शक लोग कहाँ से आए थे, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना, बहुत गहरी बात बोल दिया, ठीक। ये रहा आपका कौन सा क्षेत्र, सातवाहन का दक्षिण। अब दक्षिण का शासनकाल आ जाएगा ना भाई, अब जितना भी आएगा आपका दक्षिण के राजवंशों के बारे में जानकारी मिलेगी। इसके बाद जो है आपका आ, मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ दक्षिण का मिलेगा, इसके बाद गुप्त वंश भी आने वाला है, तो दक्षिण के बारे में भी चर्चा करेंगे इसके बाद, ठीक है। लेकिन उससे पहले जितने भी आक्रमणकारी है उसे क्लियर करके उससे जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसे करेंगे। आइए अपन वापस आते हैं। तो ये वाला क्षेत्र रहा है किसका, पूरा सातवाहनों का, और यहाँ से जो है शक लोग की बहुत सारी शाखा रही है। आगे पढ़ेंगे जब शक वक के बारे में अपन लोग चर्चा करेंगे। इंडो ग्रीक हो गया, शक हो गया, पहलव हो गया, फिर उसके बाद आपका कुषाण लोग हो गए, इसके बारे में चर्चा करेंगे। कुषाण कनिष्क के बारे में सुने होंगे, ठीक है। तो ये सब सारा पढ़ेंगे, लेकिन अभी सिर्फ याद रखना है इतना चीज़ कि शक, जो शक शासक नहपान था उसकी जो है आप उसको पराजित किया था, ठीक है। पश्चिमी का स्वामी कहा जाता था, सबसे विस्तृत साम्राज्य वाला शासक था, ठीक है। यवनों एवं पल्लवों को परास्त करने वाला जो था शासक कौन था आपका, गौतमीपुत्र सातकर्णी, ठीक है। और मैंने बताया जैसे कि आपका वर्ण व्यवस्था का रक्षक भी कहा जाता है इन्हें, ठीक है। उसके बाद है आपका विशिष्टि पुत्र पुल्लुवामी। पुशिष्टि पुत्र पुल्लुवामी रुद्रदामन से हारा था, इसकी जानकारी हमें रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख जो कि गुजरात में स्थित है, खंबात के खाड़ी वाले क्षेत्र में, उसे मिलता है, लिखाया होगा, ठीक है। और हार तो गया, उसके बाद इसकी बेटी के विवाह जो है, रुद्रदामन की पुत्री की पुत्री का विवाह किसके साथ हो गया, वशिष्ठी पुत्र पुल्लुवामी। ऐसा ही दृश्य हमने देखा था चंद्रगुप्त मौर्य के समय में, ठीक है, जब सेल्यूकस निकेटर आक्रमण करता है और अपनी बेटी हेलेना को सामने कर देता है और उन लोग का विवाह हो जाता है, ठीक है। बिंदुसार की मम्मी और आपका अशोक की दादी, इस प्रकार से रिलेट कर सकते हो भाई, ऐसा नहीं है, करना चाहिए, ठीक है। बौद्ध धर्म का संरक्षण था, संरक्षक बनाए, ठीक। उसके बाद देखो और क्या क्या चीज़ पढ़ सकते हैं। ब्राह्मणों को भूमिदान, भूमिदान मोस्ट इंपॉर्टेंट। भूमिदान प्रारंभ किसने किया, तो भूमिदान प्रारंभ सातवाहनों ने किया। और भूमिदान याद रखना है आपका सबसे ज़्यादा प्रचलित किलों के समय था तो गुप्तों के वंश के गुप्तों के समय में आपका प्रचलित था, ठीक है। उसके बाद क्या है, अग्रहार, इसे अग्रहार और सामंती व्यवस्था भी कहा जाता था। सामंती याद रखना, अग्रहार और सामंती व्यवस्था किसने प्रारंभ किया आपका, सातवाहन। अब क्या होता है भाई सामंती व्यवस्था है, अग्रहार व्यवस्था, याद रखना है कि अब किसी नौकर को या किसी अपने नीचे अधिकारी को पेमेंट नहीं दे पा रहे हैं, तो पेमेंट नहीं दे पा रहे तो क्या बोल रहे हैं, ये इतनी ज़मीन है इसको रख ले, इसमें जो भी खेती करने का जो पैसा आएगा उसको रख लेना, ठीक है। इस प्रकार से कैजुअली याद रखना है, ज़्यादा एकदम से पुल सामंत व्यवस्था लिखते नहीं रहना है कि सामंती व्यवस्था इसे कहते हैं। वो मेंस का टॉपिक है, अगर मेंस में लिखने को आ गया कहीं तो, लेकिन वन डे एग्जाम के अकॉर्डिंग एकदम नॉर्मल याद रखना है कि अगर पेमेंट नहीं दे पा रहे हैं तो क्या कर रहे हैं आपका, उनको भूदान कर दे रहे हैं और उसमें से जो मिले उससे अपना जीवन यापन कर रहे हैं। इसीलिए तो इसका पतन हुआ। धीरे धीरे जो है भूदान इतना ज़्यादा करने लग गए, इतना उद्धार करने लग गए कि जिसके पास ज़्यादा था वो और बढ़ते गया और वही जो है शासन करने लग गए। आगे बढ़ेंगे देखेंगे। सातवाहनों की भाषा प्राकृतिक लिपि ब्राह्मी थी। सातवाहनों के शासनकाल में लगभग 300 वर्ष और कहीं आपका 450 वर्ष भी कहा जाता मिलता है पुराणों के अनुसार, ठीक है। सातवाहनों ने शीशे के सिक्के चलवाए थे, ठीक, पोटनी कहते थे, क्या बोलते थे, पोटनी। अब आते हैं प्रश्न की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा शासक वर्ण व्यवस्था का रक्षक कहा जाता है? वर्ण व्यवस्था का बताया मैंने, गौतमी पुत्र सातकर्णी वर्ण व्यवस्था का रक्षक, ठीक। ऐसे इस प्रकार से इसमें प्रश्न पूछेगा सातवाहन काल में। सिमुक निम्न निम्न वंशों में से किसका संस्थापक था? देख लो भाई, चेर चोल पांड का तो नहीं था, नहीं था, सातवाहन का था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये तेर चेर चोल पांड संगम वंश में पढ़ेंगे आगे सारे जो आपको वीडियो एकदम सीक्वेंस वाइज मिलते जाएगा, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं। मौर्य के बाद दक्षिण भारत में सबसे प्रभावशाली राज्य था, ठीक है। मौर्य के बाद अगर दक्षिण भारत में सबसे प्रभावशाली राज्य था तो याद रखिएगा आपका सातवाहन वंश, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए। निम्न राजाओं में सबसे पुराना राजवंश कौन सा था? देख देते हैं, चालुक्य, पल्लव, राष्ट्रकूट, ये लोग सब सातवाहन के बाद में, मतलब आपका सातवाहन के पहले आए हैं। राजवंश में सबसे पुराना राजवंश सातवंश था, ठीक। कंफ्यूज नहीं होना, कभी कभी कंफ्यूजन कर देते हैं। आगे बढ़ते हैं। आंध्र सातवाहन राजाओं की सबसे लंबी सूची किस पुराण में मिलती है? ओके, याद रखना है, मत्स्य पुराण में सबसे लंबी सूची मिलती है आपका, किसकी? सातवाहन राजाओं की सबसे लंबी सूची। आगे बढ़ते हैं। ये सातवाहनों की राजधानी अवस्थित थी तो अमरावती में, नालदुर्ग में, नांदेड़ में, दुर्ग में, तो याद रखिएगा आंध्र प्रदेश वाले अमरावती वाले क्षेत्र में इनकी राजधानी रही है। अभी तो बताया हो सर, बोले आपका प्रतिष्ठान, लेकिन अमरावती कैसे आ गया? मैं बताया था कि लोग पलायन करके कहाँ गए थे, आंध्र प्रदेश आ गए थे, तो कंफ्यूज नहीं होना है। एक राजधानी प्रतिष्ठान लेना है, एक राजधानी आपका अमरावती लेना है। आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा स्थान सातवाहनों की राजधानी था? ये देखो फिर आ गया ना प्रतिष्ठान, ये पहले दिख रहा है प्रतिष्ठान, कहीं और मत जाओ। <clears throat> आगे बढ़े।
अगला है, निम्नलिखित शासकों में से किसके लिए एक ब्राह्मण प्रयुक्त हुआ? एक एका ब्राह्मण, हाँ एका ब्राह्मण कहा जाता था गौतमीपुत्र सातकर्णी को, ठीक है, एका ब्राह्मण के नाम से ये प्रचलित थे। इस प्रकार से प्रश्न याद रखना है। अगला है, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। ओके ठीक है, शुंग, सातवाहन, कादम्ब, चंदेल, ओहो, महोबा, बनवासी, पैठन, पाटलिपुत्र, ठीक है। शुंग वंश की राजधानी विदिशा थी, ठीक है, लेकिन पुष्यमित्र शुंग ने नागदशक को मारा था पाटलिपुत्र में, इससे दिख तो नहीं रहा है विदिशा, तो ये ले सकते हैं, <clears throat> ठीक है। सातवाहन का पैठन ये तो क्लियर है, बी का थ्री दिखाई दे रहा है कहीं, बी का थ्री फर्स्ट में दिखाई दे रहा है, यही आंसर होगा, ठीक है, ज़्यादा उसमें विचार नहीं करते। तो शुंग वंश क्या हो जाएगा आपका, जैसे कि मैंने कहा देख लो मिला लो, ठीक है, पाटलिपुत्र सबसे पहले वही, फिर उसके बाद क्या आता है आपका सी का टू, सी का टू कहाँ गया भाई, बनवासी और चंदेल, जहाँ जब यहाँ पहुँचेंगे तो इसके बारे में अच्छी तरह से पढ़ेंगे। अभी जहाँ फोकस है उसमें याद रखें शुंग वंश पढ़ चुके हैं, सातवाहन पढ़ चुके हैं। शुंग वंश की राजधानी पाटलिपुत्र बता रहा है, तो पाटलिपुत्र क्यों बता रहा है, क्योंकि बृहद्रथ की हत्या किस कहाँ की थी, पुष्यमित्र शुंग ने पाटलिपुत्र में, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना। बाद में उसने राजधानी परिवर्तन किया विदिशा में, है ना, इस प्रकार से याद रखना है, तो सेंस भी लगाना है। देन उसके बाद आता है निम्नलिखित में से कौन सा शासक वर्ण व्यवस्था का रक्षक कहा जाता है। अभी तो बताया गौतमीपुत्र सात, अरे बाप रे, गौतमीपुत्र सातकर्णी, गौतमीपुत्र सातकर्णी दो बार लिखा गया है, पीछे भी लिखाया था क्या दो बार, तो दोनों को लगा दो, सी और ई आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यही होगा इसका आंसर, तो दोनों को ले लेते हैं भाई, वो सी ही होगा, डबल टाइप हो गया होगा, ठीक है। ये देखो इंग्लिश बुद्धि वाले भी कंफ्यूज मत हो भाई, हैं, ये दोनों को ले लेना, ठीक। आगे बढ़ते हैं, ये ये रहा आज का प्रश्न, क्या है पूछ रहा है, सातवाहनों ने किस धातु के सिक्के चलवाए। एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है और कमेंट बॉक्स में इसका आंसर आना चाहिए। देन उसके बाद नेक्स्ट है, ये रहा आपका मनुस्मृति मुख्यतः संबंधित थी, तो समाज व्यवस्था से संबंधित थी, और ये जो है आपका कहाँ कब से कब कौन से काल में बना था, तो आपका शुंग वंश में बना था। तो इतना आज का सेशन कंप्लीट होता है छात्रों, इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।